प्रमुक्त नान है हम ऐसा मानते हो और यह ब्रह्मकुन बोला जाता है हरकी पोड़ी का ब्रह्मकुन यहीं स्नान करने से आत्मा को पवित्रता मिलती है शुक्षान्ती मिलती है परिवार में सब शुक्षान्ती से रहे नमस्कार दोस्तों दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का मुकेस हेल्प में स्वागत है मैं फिर से एक बार हर्की पॉड़ी पहुच चुका हूँ और आज जो है कुम का दूसरा इसनान है आज का दिन बहुत ही खास होता है क्योंकि आज के दिन मौनी अमाश्या का एक बहुत की सूप पर होता है इस आउसर पर बहुत सारे स्रिध्धालू हर्की पॉड़ी पहुचते हैं तो आज हम हर्की पॉड़ी के में इस्थान में चलेंगे और वहां पर जानेंगे कि वहां पर स्रिध्धालू की संख्या कितनी हैं कितनी स्रिध्धालू यहां पर आए हुए है और इसके साथ साथ मैं आपको बताना चाहूंगा कि रात 8 बजे के आसपास गंगा जल का जो फ्लो है उसको कम किया गया था क्योंकि उसमें जो सिल्ट की मात्रा है वो बढ़ गई थी तो बने रहे हमारे साथ और वीडियो को लाच तक जरूर देखें इसके साथ साथ हरकी पॉड़ी में प्रेजन टाइम में कितनी भीड है कितने सरधालू आये हुए है ये सारी जानकारी आपको मिलने वाली है तो वीडियो को लाच तक जरूर देखें तो चलते हैं और देखे तो दोस्तों अब मैं हरकी पॉड़ी के मेन इस्थान ब्रह्मकुन घाट पर पहुंचने वाला हूँ तो दोस्तों अब मैं ब्रह्मकुन घाट में पहुंच चुका हूँ और ब्रह्मकुन घाट पर आप देख सकते हैं आज बहुत ही ज़्यादा भीड़ है इस वीडियो को देखकर आपको पता लग गया होगा कि आज बहुत ही ज़्यादा भीड़ है और उसके साथ साथ आप देख सकते हैं जो जल का फ्लो है गंगा जल का फ्लो है वो बहुत ही कम है और इसकी बज़ए यही है कि जो चमॉली में जो ग्लेसर फटने की बज़ए से कल राट आठ बजए बहुत ही ज़्यादा मात्रा में जल जब हरखी पॉड़ी पहुंचा तो इसमें सिल्ट की मात्रा बढ़ गई थी जिसकी बज़े से 8 बज़े के आसपास जल के फ्लो को कम किया गया है तो दोस्तों आप चलते हैं आगे दोस्तों अगर आप इसी तरह हरिद्वार कुम्ब के सभी इसनान को देखना चाहते हैं हरिद्वार कुम्ब से संबंदित सभी जानकारी अगर आप पाना चाहते हैं तो आप से रिकर्ष्ट रहेगी कि इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि आने वाली सभी इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे इसके साथ साथ अगर आप कुम्ब से संबंदित कोई सवाल पूछना चाहते हैं तो आप मेरे इंस्टाग्राम एकाउंट में मुझसे बात कर सकते हैं मेरे इंस्टाग्राम आइडी है मुकेस हेल्प आज हर तरफ आपको बहुत ही ज़्यादा से धालों की भीड़ देखेगी मेरे इंस्तूड़ आपको अदित कि भीड़ क्यां आपकोई आपको आपको इंस्टाग्राम इंस्टाग्राम एक बात कि एक भीड़ कार से सकते हां दोस्तों आज देख सकते हैं जो महिला घाट है वहां पर बहुत ही ज्यादा भीड़ है और जल का फ्लो यह जल कम जरूर है लेकिन स्रिधालू की जो आस्ता है वो लगातार जुड़ी है और स्रिधालू यहां पर बहुत ही अच्छी तरीके से स्नान कर रहे है यह देख सकते हैं आप हर तरप आज सद्धालू की भीड़ है और होनी भी चाहिए क्योंकि आज कुम का दूसरा इसनान है और उसके साथ साथ मौनी अमाउश्या का सूब आउसर है मैं आपको इस वीड़ो में हर की पॉड़ी के हर तरप के जो द्रस से हैं वो दिखाने वाला हूँ देख सकते हैं लोगों के घुटने से नीचे जल की जो मात्रा है और उसी में दूब की लगा रहे हैं दोस्तों आज मौनी अमाउश्या के सुब आउसर पर हर की पॉड़ी में पहुचा था तो यहां कुछ लोग हैं जो सब्सक्राइबर हैं आयमदाबाद से काफी दिनों से मुझसे जुड़े हुए हैं तो उन्होंने मुझे पहचान लिया है और यह देख सकते हैं यह पांच लोग हैं और यह आयमदाबाद गुजरात से आए हुए हैं और मैंने मास्क और कैप जरूर लगाई थी लेकिन लोगों ने मुझे पहचान लिया और मुझे बहुत ही खुसी है और भाइसाब सबसे पहले तो आप अपना नाम बताईए आपका नाम क्या है मेरा नाम पिनागिन और गुजरात यमदाबाद का रहने वाला हूं साबर मती से हम लोग आठ तारिक को यहां बहुतवार पहुच गये थे हम लोग यहीं प्रमुक्सनान के लिए इसे नौर्मल आगए यहां पर लेकिन आप काफी दिन पहले आ गये थे यहां इसी वज़े से आप आसानी से और चालू हो गया है इसी वज़े से आप आसानी से आ गए थे क्योंकि आप 7-8 तारीक को यहां पहुंच गए थे और यहां पहुंचने में आपको कोई किसी तरह की परिशानी तो नहीं हुई इसनान कर लिया आप नोगे लिए यह प्रम्बकुंड में जो स्नान होता है प्रमुक्ष्णान कुंब का वो प्रत्रम स्नान हमने कर लिया है अच्छा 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 सब शुक्सांती से रहते हैं बहुत अच्छी बात है सर आपने बहुत ही कम सब्दों में आपने बहुत बड़ी बात बोल दी है ठीक है सर बहुत-बहुत धन्यवाद आपका अरिद्वार हद की पॉड़ी पहुंचे हैं ठीक है तो दोस्तों यहां देख सकते हैं सुबह सुबह का समय और यह सूरज निकलता हुआ ओ नमाई शिवाए ओ नमाई शिवाए ओ नमाई शिवाए नमाई शिवाए ओ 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 नमाई और दोस्तों मैं आपको बता दूँ यह सुबह के लबबक साथ बजे का समय है और साथ बजे ही हर की पॉड़ी में इतनी भीड हो चुकी है और जैसे जैसे दिन निकलेगा सुरद निकलेगा ठंड कम होगी तो स्रिधालों की भीड बढ़ने की बहुत ही उमीद है दोस्तों यह जो गंगा जल में सिल्ट की मात्रा है वह मैं आपको नज़्दीक से दिखाता हूं भाई साब उठाना जड़ा सेल्ट तोड़ा है समान देखो समान यह देख सकते हैं गंगा जल में सिल्ट की मात्रा बढ़ चुकी है और इसी वज़े से जो जल की फ्लो को कम किया गया था दोस्तों कोरोना संक्रमण के बीच बहुत ही सक्त नियम हरिद्वार पहुंचने के लिए लगाये गये थे और फिर भी लोगों ने इसका पालन करते हुए और बहुत ही ज्यादा संख्या में शुरद्धालू यहां पहुंचे हुए है और अगर आप भी यहां तक पहुंच आउनलाइन रेजिस्टेशन कराना जरूरी है और जब आप अउनलान रेजिस्टेशन कराएंगे तो उसमें कोविड रिपोर्ट जरूरी होगी और उसके बिना आप रेजिस्टेशन नहीं कर सकते हैं तो दोस्तों आप चलते हैं मार्केट की और और मार्केट की और देखते हैं कितनी भीड है और मैं एक बार फिर से आपको बताना चाहूंगा यह जो द्रस आप देख रहे हैं यह हरकी पॉड़ी 11 फरवरी के हैं और आज कुम इसनान का जो दूसरा इसनान है उसके साथ साथ मौनी अमाउस्या का सुब आउसर है वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और जादा से जादा लोगों को सेर करें ताकि सब लोग घर बैठ कर मा गंगे के दर्सन कर सकें फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में आप अपना ख्याल रखें जै हिंद जै गंगे माता